आज मैं आप लोगों को बताऊंगी single katori blouse. I know कि आप लोगों के लिए ये टॉपिक जो है बहुत ही सिमिलर होगा या आपने बहुत बार देखा भी होगा, बट इस वीडियो में मैंने बहुत ही इजी वे में katori blouse की कटिंग बताई है बहुत ही आसान तरीके से, वो भी सभी साइजेस के लिए। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखें। तो यहाँ पर मैंने 36 inches के लिए यहाँ पर बनाया है। तो यहाँ पर अस्तर को हाफ फोल्ड कर लिया है और 36 inches का चौथा भाग यहाँ पर 9 inches ले लिया है और यहाँ पर 1.5 इंच का मार्जिन ले लिया है। तो यहाँ पर टोटल लेंथ हो जाएगा आपका 10.5 इंच का। तो यहाँ पे आपको जितना भी chest है उतना यहाँ पर आप ले सकते हैं और उसमें 1.5 इंच का मार्जिन कर सकते हैं चौथा भाग लेकर के। तो इस तरीके से आपको मार्किंग कर लेनी है और जहाँ पे हमने मार्क किया है वहाँ पर को आपको एक बार स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो इस तरीके से करना है आपको। अब यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर जो है मैं 12 इंच का ब्लाउज़ का लेंथ है यहाँ पे और 1 इंच एक्स्ट्रा लेकर के 13 इंच पर मार्किंग कर रही हूँ। आजकल जो है जनरली लोग छोटा ब्लाउज़ पहनना पसंद करते हैं क्योंकि इसमें होता है कि वेस्ट एरिया आपका विजिबल होता है, जिससे आपका जो है हाइट लेंथ जो है लंबा लॉन्ग क्रिएट होता है। इस वजह से यहाँ पे जो है छोटा ब्लाउज़ कई लोग पहनना पसंद करते हैं यहाँ पे और इस तरीके से आप ले सकते हैं। और यहाँ पर शोल्डर मैंने 5.5 इंच लिया है और आर्म होल भी यहाँ पर 5.5 इंच पर मार्किंग करूँगी इस तरीके से। तो इस तरीके से अगर आप चाहें तो ब्लाउज़ का लेंथ जो है लंबा रख सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको, लेकिन हाँ इस तरीके से आप छोटा ब्लाउज़ भी बना सकती हैं। तो इस तरीके से आपको मार्किंग कर लेनी है शोल्डर और आर्म होल के लिए। और यहाँ पर जो है बैक आर्म होल के लिए जो हम हमेशा ही 1.5 इंच का मार्जिन देते हैं राउंड शेप लगाने के लिए, वो आपको देना है। और यहाँ पर नेक विड्थ जो है यहाँ पे 2.5 इंच का दे देना है आपको। और यहाँ पर नेक का जो बैक नेक का जो डीपनेस है वो यहाँ पर यहाँ 9 inches दे देना है। और मैं आपको लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी कि कितने साइज़ के लिए और कब और कितना लेंथ लेना होता है और कितना शोल्डर आर्म होल लेना रहता है, उसका डिटेल वीडियो मैंने बनाया है और उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूँगी, आप जाकर चेक कर लेना। बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। और यहाँ पर जो है इतना मार्किंग करने के बाद यहाँ नीचे साइड जो होता है यहाँ पर कमर हो जाएगा और कमर डाट और मार्जिन का मार्किंग करके आपको लेना होता है। तो यहाँ पे एक बात ध्यान रखें कि कमर साइड में कभी भी इस तरीके से कम कपड़ा मत कट करें, नहीं तो डाट के लिए कम पड़ जाता है। तो डाट के लिए मार्जिन लेते हुए आपको यहाँ पे बैक पार्ट में भी कट करना है, नहीं तो बैक पार्ट में जैसे डाट के लिए डाट बनाने के बाद फैब्रिक छोटा हो जाता है। इस वजह से अब आपको क्या करना है कि बैक पार्ट को फ्रंट पार्ट के लिए इस तरीके से रख लेना है, ओवरलैप करते हुए इस तरीके से। तो यहाँ पे छोटा हो रहा है, थोड़ा मैं बड़ा कर लेती हूँ यहाँ पे। तो इस तरीके से इस तरीके से आपको इसे रख लेना है और उसके ऊपर आपको मार्किंग कर देनी है इस तरीके से। आर्म होल में मार्किंग करनी है और यहाँ पर नेक में मार्किंग करनी है।
तो इस तरीके से आपको नीचे साइड भी मार्किंग कर लेनी है। यहाँ पे जो लेंथ साइड है उस साइड भी मार्किंग करनी है, वो इसलिए क्योंकि मैं आगे आपको बताती हूँ क्या किस किस लिए कि इस तरीके से मार्किंग करने के बाद आर्म होल में जो हमने शेप बनाया था बैक आर्म होल में वही शेप बना लेना है फ्रंट आर्म होल की शेप देने के लिए, और वन इंच का राउंड शेप दे देना है फ्रंट आर्म होल के लिए। तो इस तरीके से आप जो है इसे फ्रंट आर्म होल में वन इंच का राउंड का शेप दे सकते हैं और ढाई इंच का यहाँ पे नेक विड्थ मार्किंग कर लेना है और फ्रंट आर्म होल जो है यहाँ पे साढ़े छः इंच का आपको यहाँ पे ले लेना है। आप जो भी आ, आ, क्या बोलते हैं यहाँ पे जब भी आप katori blouse बनाते हैं तो यहाँ पे जो डीप नेक ही रखना चाहिए, बिकॉज़ बोट नेक में जनरली नहीं बन पाता है। तो इस वजह से यहाँ पे front neck में राउंड शेप डीप नेक करना ही पड़ता है। तो इस तरीके से स्क्वायर शेप में मार्किंग करके राउंड शेप लगा लेना है आपको। और यहाँ पर जो है फ्रंट पार्ट से एक इंच एक्स्ट्रा करके यहाँ पे मार्किंग कर लेना है। तो चौदह इंच पर यहाँ पर आपको मार्किंग कर लेनी है इस तरीके से। तो इस तरीके से मार्किंग कर लेना है और इसे स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेना है। तो इस तरीके से स्ट्रेट मार्किंग कर लेना है। अब आपको क्या है कि जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसको आपको कट कर लेना है ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो कि कहाँ पर क्या हो रहा है, वो आपको अच्छे से समझ में आए इस वजह से। तो इस तरीके से आपको कट कर लेना है। अब आपको यहाँ पर मार्किंग करना है बेल्ट का। तो यहाँ पर जो है आ, हमारा ब्लाउज़ का लेंथ जो है थर्टीन इंचेस है, सॉरी ट्वेल्व इंचेस है, बारह इंच है। तो यहाँ पर इलेवन इंचेस पर बेल्ट के लिए मार्किंग करेंगे, या फिर आप नीचे साइड से थ्री इंचेस पर भी मार्किंग कर सकते हैं। अलग अलग ब्लाउज़ के लेंथ के लिए अलग अलग मार्किंग करनी होती है। अगर आप इसका डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि बेल्ट में कितने साइज़ के लिए कितना लेंथ लेना पड़ता है उसकी वजह से, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से कर लेना है। अब आपको चेस्ट जो है यहाँ पर जो 9 इंचेस था उसको लेना है, डेढ़ इंच का मार्जिन ले लेना है यहाँ पे, और यहाँ पर कुछ नहीं करना है आपको चेस्ट में। और यहाँ पर कमर है तो कमर 33 इंचेस है, तो यहाँ पर 33 इंचेस का चौथा भाग 8.2 inches, हाफ इंच जो है एक्स्ट्रा लेंगे हम और डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे। हाफ इंच एक्स्ट्रा लेते हैं क्योंकि जो है फ्रंट साइड जो है आ, बेल्ट में इसी को हम रखेंगे इस वजह से। तो इस तरीके से मार्किंग कर लेना है मार्जिन टू मार्जिन लाइन। और जो है हाफ इंच हमने हाफ इंच जो एक्स्ट्रा लिया था वहाँ पर जो है भी मार्किंग करना है, नहीं तो ये कटोरी का जो बनाएंगे वो बड़ा हो जाएगा। तो इस तरीके से जो हमने मार्क किया था वह हाफ इंच, वहाँ पे आपको इस तरीके से मार्क करना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पे जितना भी लेंथ है यहाँ पे साढ़े आठ इंच का ये लेंथ आ जाएगा, इसको थ्री से डिवाइड करना है तो 8.5 इंचेस है, उसको थ्री से डिवाइड करेंगे यहाँ पे तो ये आ जाएगा 2.8 इंचेस। तो उसमें का दो भाग लेना है आपको, तो 5.6 इंचेस पर यहाँ पर कटोरी का आ जाएगा मेज़रमेंट। और यहाँ पर नेक इंचेस, नेक से एक इंच ऊपर आपको मार्किंग कर लेनी है इस तरीके से।
और इस तरीके से राउंड शेप लगा लेना है आपको। इस मेथड से ना आप कोई सा भी साइज़ का katori blouse का मार्किंग कर सकते हैं, बहुत ही आसान है। और तो इस तरह की ये टेक्निक ज़रूर ट्राई करें, परफेक्ट कटोरी बनेगी हर साइजेस के लिए। तो ये टेक्निक ज़रूर ट्राई करें। तो इस तरीके से मार्किंग करके आपको इसे कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे सभी पार्ट्स कट हो चुके हैं। यहाँ पे हमें स्लीव्स को अलग से निकालना है और यहाँ पर कटोरी को अलग से निकालना है। तो सबसे पहले हम कटोरी की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पे जो है जो कटोरी है उसको अस्तर में इस तरीके से हाफ फोल्ड करके चारों तरफ मार्किंग कर लेनी है और इसको सेंटर में रखना है ताकि जो है दोनों साइड जो है डार्ट के लिए फैब्रिक बच जाए। इतना आपको सेंटर में रखना है कि दोनों साइड जो है 1.2 inches के लिए बच जाए। तो यहाँ पे देखिए 1.2 inches का हम डार्ट बनाएंगे तो दोनों साइड जो है लेंगे और नेक एरिया में हाफ हाफ इंच इस तरीके से निकाल लेना है आपको और यहाँ पर इस तरीके से राउंड शेप में मार्किंग कर लेनी है। नेक एरिया में दोनों साइड आपको हाफ हाफ इंच इस तरीके से निकाल लेना है और यहाँ पर सेंटर में मार्किंग कर लेनी है। तो यहाँ पर सेंटर इसका आ जाएगा 2.8 inches. तो यहाँ पे सेंटर में आप मार्किंग कर लेनी है और एक इंच ऊपर इस तरीके से मार्किंग कर लेना है। और जो हम यहाँ पर डार्ट बनाएंगे तो आप यहाँ पर 2.7 inches पर मार्किंग कर सकते हैं या फिर आप 3 इंच का भी यहाँ पर टोटल लेंथ लेकर के मार्किंग कर सकते हैं डार्ट के लिए। तो इस तरीके से आपको मार्किंग कर लेना है और इसे ट्रायंगल में शेप दे देना है। देखिए यहाँ पे हमने शेप दे दिया है। अब आपको यहाँ पर इसकी कटिंग कर लेनी है। तो बहुत ही आसान है, अगर आप एक एक दो बार जो है नॉर्मली ट्राई करें तो आप किसी भी साइज़ के लिए बना सकते हैं। तो इस तरीके से आपको इसे हाफ फोल्ड कर लेना है। जहाँ पे हमने मार्किंग किया था वहाँ पे आपको इस तरीके से मार्किंग करके हाफ फोल्ड कर लेना है। और एक जहाँ पे हमने डॉट बनाया था 1.2 inches के लिए तो वहाँ पे डॉट के लिए मार्किंग कर लेना है और एक छोटा सा कट लगा लेना है। इस तरीके से करने से ये होगा कि आ, हम जब डार्ट बनाएंगे तो हमें परफेक्ट मार्किंग मिलेगी और दोनों साइड जो है परफेक्ट डार्ट बनेगा, इधर उधर नहीं होगा। तो इस वजह से आप इसे कट कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम स्लीव्स के लिए मार्किंग करेंगे तो यहाँ पर अस्तर को हाफ फोल्ड कर लेंगे, चेस्ट का आधा हिस्सा लेकर के 36 inch chest है तो 18 इंच पर मार्किंग कर लेनी है। और यहाँ पर लेंथ जो है 5 inches का ले लेना है आपको, 4 inch स्लीव्स के लिए हो जाएगा और 1 इंच एक्स्ट्रा जो है उसके मार्जिन की सिलाई के लिए हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है 5 inches पर मार्किंग कर लेनी है और 18 इंच का लेंथ ले लेना है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए नीचे साइड से 3 inches पर मार्किंग करनी है आपको और स्लीव्स की जो गोलाई है वो 6 inches के लिए लेनी है और यहाँ से 6.5 इंच पर मार्किंग कर लेना है। तो इस तरीके से आपको 6 और 6.5 इंच पर मार्किंग करके यहाँ पे इस तरीके से राउंड शेप लगा लेना है।
देखिए, और यहाँ पर डेढ़ डेढ़ इंच की मार्जिन ले लेना है आपको, डेढ़ डेढ़ इंच का। इस तरीके से आप कट करोगे स्लीव्स में तो परफेक्ट फिटिंग आएगी, कहीं पर भी छोटा बड़ा नहीं होगा। तो इस तरीके से आप ये टेक्निक ज़रूर ट्राई करें यहाँ पे। और फ्रंट आर्म होल के लिए यहाँ पे जो हम पत्ती का शेप बनाते हैं वो आपको बनाना है यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको पत्ती का शेप बना लेना है और इसे इस तरीके से रख करके आपको इसे कट कर लेना है। देखिए यहाँ पर स्लीव्स की भी कटिंग हो चुकी है यहाँ पे। देखिए अब आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर हमने सभी पार्ट्स को कट कर लिया है यहाँ पे। और मैं इसमें का stitching का वीडियो नहीं बता रही हूँ, मैं बहुत ही बहुत सारी आई थिंक बहुत stitching का वीडियो बता चुकी हूँ, तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूँगी, डिटेल में है वो, तो आप वीडियो लिंक में सॉरी वीडियो के लिंक में जा कर के चेक कर लेना। और यहाँ पे and thank you so much for watching this video and.